सुशान्त सिंग राशपूत का आज जन दिन है आज सुशान्त के हर चाहने वाले की आखें एक बार फिर नम है क्योंकि इस खास दिन को मनाने के लिए खुद सुशान्त ही हमारे बीच नहीं है और उनके परिवार के लिए तो आज का दिन सबसे कटिन है ऐसे में जन दिन के दिन सुशान्त की बहन शुएता ने उन्हें याद कर उनकी अंदेखी तस्वीरें शेयर की है और साथ ही एक पोस्ट में सुशान्त के सपने को पूरा करने की खबर दी है नवश्कार मैं दिश शर्मा आपका स्वागत करती हूँ मीरिया दर्बार एंटर्टेन्मेंट चैनल श्वेता ने ट्वेट करके सुशान्त का एक फोटो कोलाज शेयर किया है इस फोटो कोलाज में सुशान्त सिंग राजपूत की कई अंदेखी तस्वीरे हैं जिसमें वो बेहत खुश और अपने परिवार के साथ नज़र आ रहे हैं इस तस्वीर को शेयर करते हुए श्वेता ने लिखा लव यू भाई आप मेरा हिस्सा हो और हमेशा ही रहोगे श्वेता का ये पोस्ट सुशान्त के फैंस काफे पसंद कर रहे हैं इसके अलावा श्वेता ने एक और ट्वेट करके यह भी गोशना की है कि उनका परिवार सुशान्त के जन्दिन के मौके पर उनका एक और सपना पूरा करने के बहत करीब है श्वेता ने सुशान्त के एक पोस्ट का स्क्रीन शॉर्ट शेयर किया है जिसमें अभिनेता ने अपने सपने के बारे में बताया है इसके साथ श्वेता ने लिखा मुझे बताते हुए बेहत खुशी हो रही है कि भाई के 35 विजन दिन पर उनके एक और सपने को पूरा करने की ओर कदम बढ़ाया है आगे श्वेता ने लिखा है यूसी बार्कले में एस्ट्रोफिजिक्स में रुजी रखने वाला कोई भी छात्र इसके फंड के लिए अपलाई कर सकता है हैपी बर्थडे मेरे चोटे भाई उमीद करती हूँ तुम जहां भी हो खुशी से रह रहे होगे इस पोस्ट पर सुशान्त के फैंस भी अपनी खुशी जता रहे है साथ ही सुशान्त के जर्म दिन पर उन्हें बदाई दे रही है बदाईयों के साथ सुशान्त को इंसाफ मिलने की एक बार फिर से गुहार लग रही है सुशान्त की मौत को साथ महीने से भी जादा बीच चुके हैं लेकिन अब तक मुंबई बुलेस और CBI ये बता नहीं कर पाई है कि इस घटना की असली वजा क्या रही आपको बता दें स्वेता ने 14 जन्वरी को भी एक पोस्ट किया था और पूछा था कि भाई का जन्व दिन कैसे मनाया चाए जो एकिस जन्वरी को है और सुशान्त के बर्थडे पर उनकी याद में तीन लोगों की मदद करने का भी सुजाव स्वेता ने दिया था और लिखा था कि आईए उसके जीवन का जश्न मनाए और उसकी याद में लोगों की मदद कर प्यार और खुशिया गाटे तो क्या आप लोग-SSI-R की याद में आज तीन लोगों की मदद करेंगे या आप लोग सुशान को किसी अलग तरीके से याद करेंगे यह हमें कमेंट करके ज़रूर बताईएगा अब मैं आपसे विदा लेना चाहूंगी जल्द ही फिर मिलूंगी किसी और फिल्मी खबर के साथ बागी सारी फिल्मी खबरों और चटपटी गपशब की अपडेट्स के लिए जुड़े रहे हमारे चैनल मीडिया दर्बार एंटर्टेंडमेंट से और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद